अच्छा आप सभी ने फ़िश तो बनाए होंगे, अब ये नई कोई रेसिपी तो नहीं है, पर आज हम बनाएँगे राय वाली। जैसे सरसों होती है ना, हम सरसों से फ़िश बनाएँगे, उसे बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यम्मी बनती है। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेसिपी शुरू करने से पहले आप सभी से छोटी सी रिक्वेस्ट है, हमारे ये रेड कलर की बटन को क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन दबा करके हमारे चैनल को ऐड कर ले। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल. तो ये है फ़िश और रेहू फ़िश आती है ना, वही ताज़ी वाली रेहू फ़िश है और इसे मैंने अच्छे से वॉश कर ली हूँ और इसे हमें थोड़ी सी हम हल्दी डालेंगे, यानी एक टीस्पून के करीब डाल दीजिए और नमक कुछ डाल दीजिए, थोड़ी सी नमक इसमें डाल दीजिए एक छोटी चम्मच। और इसमें मैरिनेट करके कुछ देर के लिए इसे हम रख देते हैं, लगभग पाँच से सात मिनट के लिए इसे रेस्ट पर रख देते हैं। इस तरह से हाथ से मिक्स कर लेंगे ना तो अच्छे से मिक्स हो जाती है। आ, बहुत सारे फ़िश बनते हैं तो हर इंसान को और हर किसी को हर जगह हर तरह की बनती है, तो मतलब कि हर किसी का ना अपना अपना एक चॉइस होता है। तो आज हम बना रहे हैं राई वाली सरसों वाली फ़िश बनाएंगे, बड़े ही मज़े की लगती है, एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। इसमें मसाले में देख लेते हैं, मैंने प्याज ली हूँ, अदरक है एक इंच और आठ से दस लहसुन की कली है। ये वाली जो है सरसों बोलते हैं और इसे राई भी बोला जाता है। बताइएगा ज़रूर किन किन को क्या क्या मालूम है, राई से जानते हैं या फिर सरसों से जानते हैं, बताइएगा कमेंट में ज़रूर। और साथ में ले लेंगे धनिया के पत्ते और साथ में ही टमाटर। और ये है धनिया, गोटा धनिया है जिसे हम भूज करके लेते हैं तो इसकी टेस्ट बहुत ही अच्छी आती है। तो हम इसे अब क्या करेंगे, एक ग्राइंडर में सबको डाल देंगे। प्याज, अदरक, लहसुन छोटे छोटे स्लाइसेस में डालेंगे ताकि ये कटिंग भी कर देते हैं तो अच्छे से पिस जाती है। साथ में हम डाल धनिया, ये है गोटा धनिया है ना, तो इसे हम रोस्ट करके लिए हैं, इसकी टेस्ट अच्छी आएगी। साथ सरसों ले रहे हैं साथ में, एक से डेढ़ चम्मच के करीब ले लीजिए, ज़्यादा मत लीजिएगा नहीं तो ये तीता हो जाएंगे। अच्छा, कुछ लोग ना क्या होते हैं ना, जब फ़िश बनाते हैं ना तो पोस्तू से भी बनाते हैं। पोस्तू आप लोगों को मालूम ही होगा, खसखस जिसे बोलते हैं, पोस्तू बोलते हैं, तो उससे भी फ़िश बनती है, बहुत ही अच्छी बनती है, वो भी बिल्कुल राई की जैसी होती है। अब देखिए मैंने दोनों को पेस्ट बना ली, ये हमारी टमाटर और धनिया की पत्ती की और ये हमारी प्याज की। इसमें हम कुछ मसाले ऐड कर दे रहे हैं, पाउडर मसाला, तो ये हमारी हल्दी पाउडर गई। अब ले ले रहे हैं इसमें हम ब्लैक पेपर, पेपर जो आता है ना गोल की पाउडर, वो है। इसमें हम डाल रहे हैं एक टीस्पून जीरा पाउडर, और ये है मिर्ची पाउडर। धनिया तो मैंने ऑलरेडी पीस चुकी हूँ इसमें, इसलिए मैं धनिया ऐड नहीं कर रही हूँ। तो चलते हैं अब गैस की तरफ़। नमक भी आप अपने टेस्ट के हिसाब से रिकॉर्ड से ही डालिएगा। और क्योंकि मैंने फ़िश में जब इसे रखी थी ना रेस्ट करने के लिए तो उसमें भी मैंने नमक ऐड की थी तो इसलिए आप हिसाब से डालिए। और जब ये सरसों तेल में ही बनाइएगा ना, बड़े ही अच्छी लगती है तो इसे आप ज़्यादातर सरसों तेल में ही बनाया कीजिए। और मैंने सरसों तेल को अच्छे से गर्म कर ली थी, देख रहे हैं। और इसे गर्म करने के बाद हम इसे गोल्डन ब्राउन होने तक इसे फ्राई कर ले रहे हैं। अब देखिए तो फ्राई हो गई तो हम चलिए इसे निकाल लेते हैं। अब इसी तेल बाकी की बची हुई है, हमारी ढेर सारी तेल बची हुई देख सकते हैं। अब इसी फ़िश के, इसी में हम फ़िश बनाएँगे। तो देखिए हमारी तेल बहुत सारा बच गया है तो इसमें हम डालेंगे पाँच फ़ोरन। पाँच फ़ोरन आप लोगों को पता होगा, सौंफ, मंगरेला, जीरा और कलौंजी, राई सब मिक्स रहता है, इसे पाँच फ़ोरन बोलता है। ईज़िली आप अगर दुकान में जा कर के बोलेंगे ना तो आपको दे देंगे। ये है तेज़ पत्ता और साथ में हम मसाला ले लेंगे, जो मैंने प्याज, अदरक, लहसुन की बनाई ना, उसे मिक्स कर लेते हैं। अब इसे थोड़ी सी पानी डालेंगे और इसे अच्छे से भूजेंगे, जब तक तेल और मसाले से रिलीज़ नहीं होगा ना, वो अब तक इसे भूनते रहेंगे। अच्छी से खुशबू सी आने लगेगी। देखिए हमारी तेल जो है ना मसाले से बिल्कुल अलग हो गई है तो ये टमाटर और धनिया की पत्ती की डाल देते हैं। टमाटर आप चाहे तो कट करके ऊपर से भी डाल सकते हैं। अगर आप इस तरह से पीस करके डालेंगे ना तो इसकी टेस्ट बहुत अच्छी आती है, साथ में ग्रेवी भी ठीक हो जाती है, तो अच्छी लगती है। अगर आप ज़्यादा ग्रेवी चाहते हैं तो टमाटर को पीस दीजिए, नहीं तो ऊपर से ही काट के आप रख सकते हैं बारीक बारीक। साथ में देखिए मैंने सबको मिक्स कर लिया और कुछ देर पकाने के बाद मैंने दो मिनट पकाई, उसके बाद हम डाल दिए इसमें फ़िश। और फ़िश को हम चम्मच से नहीं चलाएंगे, बस इस तरह से चलाएंगे। अब देखिए हम चारों तरफ से घुमा दिए तो इसमें चम्मच नहीं लगाना है, कुछ भी छोलनी वगैरह कुछ नहीं लगाना है, क्योंकि मछली टूट जाएंगे। और इस तरह से हम पानी ऐड करेंगे। अगर आपको जितना पानी चाहिए, आपको चावल में खाना है, रोटी में खाना, पराठे में खाना है, आप उस हिसाब से ले सकते हैं, ग्रेवी के हिसाब से। अब देखिए फ़िश तो हमारी फ्राई की हुई ऑलरेडी है, मसाले में हमारी भूज गई है, तो इसे पकाने में ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा।
अब इसे आठ से दस मिनट इसे पका लीजिए लो टू मीडियम फ्लेम पे। और देखिए हमारी ये फ़िश रेडी हो गई है। तो देखिए हम सर्व कर लेते हैं। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा।